Hello friends and welcome back my YouTube channel A R educational hub. तो इस वीडियो पे मैं बात करने वाला हूं आप लोगों का jharkhand combined 2025 का लेकर, ठीक है। तो jharkhand combined 2025 को लेकर मैं यहां पर इस वीडियो को लाया हूं आप लोगों के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि 2025 का एग्जाम में अब बहुत ही कम समय बचा हुआ है और इस कम समय में jharkhand combined के प्रिपरेशन आप किस तरह से बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं, साथ ही साथ सिलेबस क्या होगा इसमें 2025 में, क्या कुछ चेंजेस है, वो सारा मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है। आप हमारे से ज्वाइन कर सकते हैं A R educational hub Telegram के माध्यम से, साथ ही साथ Instagram के माध्यम से भी ज्वाइन कर सकते हैं। और लगभग मुझे छह साल का एक्सपीरियंस है jharkhand combined का प्रिपरेशन कराते हुए, तो मुझे बिल्कुल आइडिया है इस jharkhand combined के बारे में कि क्वेश्चन पैटर्न कैसा हो सकता है, क्वेश्चन लेवल कैसा हो सकता है और हर साल क्वेश्चन किस तरह से आते हैं, ठीक है, क्या परेशानी आ सकती है, किस तरह का डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड हो सकता है। इन सभी जानकारी को मैंने इकट्ठा कर कर आप लोगों के लिए ही बनाया है ताकि आप लोगों का हेल्प हो सके, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पर कि jharkhand combined 2025 का सिलेबस क्या होगा। सबसे पहले आप समझ लीजिए कि यहाँ पर सब्जेक्ट क्या-क्या होते हैं, ये आप पहले देख लीजिए। तो सब्जेक्ट यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं पीसीबी यानी जिनका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी है, पीसीएम जिनका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स है, पीसीएमबी जिनका physics chemistry maths and biology है, ठीक है। तो यहाँ पर 50-50 क्वेश्चन का नंबर होता है जो कि होता है 150 पीसीबी के लिए, पीसीएमबी के लिए भी सेम है 150। देन उसके बाद यहाँ पर 200 नंबर का मार्किंग होता है जो आपका पीसीएमबी ग्रुप के लिए होता है। और मार्क्स भी सेम है, जितने क्वेश्चंस उतने मार्क्स, यानी अगर एक आपका सही होता है तो आपको मिलते हैं 1 मार्क्स, और अगर एक नेगेटिव होता है तो आपका यहां पर जाता है 0.25 मार्किंग जो है यहां पर, ठीक है, यहां पर कट होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग अगर बात करें तो फिजिक्स में सबसे पहले अगर आप सिलेबस की बात करें, देखो ये जो सारा सिलेबस यहाँ पर मैंने लाया है, जो भी सारा सिलेबस आपको यहाँ दिख रहा है, ये सारे सिलेबस में देखो ये चैप्टर तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बट इसमें कौन-कौन सा ऐसा चैप्टर है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे वो बीवीएससी हो या फिर agriculture है हो या फिर पैरामेडिकल या नर्सिंग के लिए कौन सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। <clears throat> तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए फिजिकल वर्ल्ड एंड मेजरमेंट, ठीक है, ये जो चैप्टर है ये भी थोड़ा मोड़ा इसमें रोल रखता है, क्वेश्चन इसमें से इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं jharkhand combined में भी। नेक्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें काइनेमेटिक्स, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लॉज ऑफ मोशन से क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, work energy power, motion of system of, ये सबसे भी क्वेश्चंस आते हैं, ग्रेविटेशन से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ऐसा ऐसा मैं टारगेट कर रहा हूं यहां पर जिससे क्वेश्चन ज्यादा आते हैं और ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है।
उसके बाद है ऑसिलेशन, इससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। करंट इलेक्ट्रिसिटी, इससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक अल्टरनेटिंग एसी जो है उससे भी क्वेश्चंस आता है। इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से भी क्वेश्चंस आते हैं। ऑप्टिक्स से भी क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। एटम एंड न्यूक्लियाई से भी क्वेश्चंस होता है। थर्मोडायनेमिक्स से भी क्वेश्चन आता है। मोस्ट ऑफ टाइम अभी तक देखा गया है कि ये जो पोर्शंस है इससे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं हर साल। ये हर बार देखा गया है कि इन सारे चैप्टर से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं केमिस्ट्री की ओर। तो केमिस्ट्री में देख लीजिए ये सारे चैप्टर्स आपके पास हैं, ठीक है, ये चैप्टर्स है, सिलेबस इनके हैं। अब ज़्यादा क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं, ठीक है, solid states, solution, electrochemistry, chemical kinetics, ठीक है, फिर है आपका thermodynamics, equilibrium, redox reaction, hydrogen, S block, P block, ठीक है, ये सबसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हेलो एल्किन, हेलो एरिन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जीओसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बायोमोलिक्यूल से क्वेश्चन ज़्यादा होता है और अल्कोहल फिनॉल से इधर से ज़्यादा क्वेश्चन होता है। ये अगर आप, अगर आप देखेंगे तो ये हुआ यहाँ से और ये कवर किया यहाँ, और अगर हम लोग नेक्स्ट चले तो यहाँ से यहाँ, ये जो पोर्शंस मैंने टिक किया है अभी तक, ये सबसे क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। हर साल अभी तक देखा गया है कि इतने क्वेश्चंस इसमें से पूछे जाते हैं, ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। सरफेस केमिस्ट्री को भी ऐड कर लीजिए, ठीक है, ये सबसे क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। <clears throat> नेक्स्ट अगर हम लोग देखें बायो की तरफ, तो फिर बायो में देख लीजिए यहाँ से क्वेश्चंस होते हैं। सेल से, सेल सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है इन jharkhand combined, सेल से हर साल क्वेश्चन ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद है जेनेटिक्स आपके पास है, बायोटेक्नोलॉजी है, ठीक है, <clears throat> उसके बाद प्लांट फिजियोलॉजी है, ये सबसे क्वेश्चंस ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है, वीवीआई है, ये सब, ये सबसे क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। चलो मैथ्स की तरफ बढ़ते हैं। मैथ्स में देख लीजिएगा ये सबसे क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, सेट रिलेशन से, ट्रिग्नोमेट्रिक से, लीनियर से, बाइनोमियल से, स्ट्रेट लाइन से, लिमिट एंड डेरिवेटिव से, स्टैटिक से, matrix, determinant, integral, vector, probability, ये सबसे क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं, ठीक है। वीवीआई है ये भी, इन सबसे भी क्वेश्चंस ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। <clears throat> अब देखिए, आप अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं jharkhand combined के लिए, तो आखिर प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए, आप ध्यान दे सकते हैं कि जितना हो सके जो भी आप स्टडी कर रहे हैं, कहीं से जहां से भी स्टडी कर रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल जितना भी चैप्टर्स है, चैप्टर्स को सबसे पहले क्लियर कीजिए। आप जितने भी चैप्टर्स उनको क्लियर कीजिए, ठीक है, और स्टार्ट कीजिए फर्स्ट चैप्टर से। ये नहीं कि अगर फर्स्ट चैप्टर हम नहीं पढ़कर सबसे पहले लास्ट चैप्टर से शुरू करें तो ऐसा नहीं करना है। फर्स्ट चैप्टर से शुरू करना है जो भी है, क्योंकि बेस वहीं से बनेगा, चाहे आप फिजिक्स से पढ़ें या केमिस्ट्री से पढ़ें, ठीक है, बेस वहीं से बनना है आपका। तो इस वजह से स्टार्टिंग से स्टार्ट करें। दूसरी बात है प्रीवियस ईयर। कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि सर प्रीवियस ईयर करना है नहीं करना है, तो आई सजेस्ट प्रीवियस ईयर आप करिए, मगर 2022 से जो आपका प्रीवियस ईयर है उसको ही कीजिए। 2022 से 23 का कीजिए, 24 का कीजिए, इन सभी का ही प्रीवियस ईयर आपका मैच करेगा। बाकी उससे जो पहले का प्रीवियस ईयर है वो मैच करने का चांसेस बहुत ही कम है, इसलिए उस पर दिमाग लगाने जैसा कुछ है नहीं आपके पास, ठीक है, क्योंकि उसका क्वेश्चन बहुत ज्यादा ईजी था और अभी के टाइम पे बहुत क्वेश्चन टफ आता है। तो ये जो सिलेबस है सिमिलर है आपका बीवीएससी एग्जाम के लिए और agriculture एग्जाम दोनों के लिए, इसलिए कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर आप देखेंगे तो हमने एक बैच लाया है यहाँ पर, ठीक है। ये बैच बिल्कुल आप, आप लोगों के लिए ही है, jharkhand combined के प्रिपरेशन के लिए है और हर साल इस बैच से बहुत सारे स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं jharkhand combined में। ये बैच आप लोग के लिए लॉन्च कर दिया गया है, new batch for Jharkhand combined, ठीक है, जिसका नाम है प्रयास, ठीक है। इस प्रयास बैच में आपको मिलेगा agriculture के लिए, नर्सिंग के लिए, पैरामेडिकल के लिए, एएनएम जीएनएम के लिए। प्रयास प्रीमियम क्या है? वैसे स्टूडेंट जो पीसीबी का प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर बायोलॉजी का वीडियो लेक्चर अवेलेबल है। साथ ही साथ बायोलॉजी का जो भी एनसीईआरटी लाइनर होता है, ये एनसीईआरटी लाइनर आपको अभी तक कहीं नहीं मिलेगा, ये मेरा दावा है, क्योंकि एनसीईआरटी का कंप्लीट निचोड़, कंप्लीट एनसीईआरटी का जो समरी होता है वो आपको यहाँ पर मिलेगा। और उस समरी में अगर आप नीट का भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी आप इसको भी क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। प्लस एनसीईआरटी का वीडियो लेक्चर मिल रहा है आपको, टेस्ट मिल रहा है। टेस्ट जो हमारा होगा अराउंड 40 से 50 टेस्ट होता है यहाँ पर, जो कि झारखंड एग्जाम के साथ अनदर किसी भी एग्जाम का अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसको क्लियर करने के लिए आपको आसानी होगा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस इतने ज्यादा होंगे कि आपका एग्जाम का प्रिपरेशन 100% क्लियर कट होगा, जिसमें jharkhand combined में भी एग्जाम का जो पेपर है उससे भी क्वेश्चन मैच करते हुए आपको यहाँ पर दिखेंगे, ठीक है। ठीक है, तो अगर आपको प्रिपरेशन करना है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं टेलीग्राम के माध्यम से, Instagram के माध्यम से, ठीक है। जो भी चैनल पे न्यू जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।